Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो Directorate of Education GNCT of Delhi की तरफ से 17 नवंबर 2021 के लिए इंग्लिश की वर्कशीट है। वर्कशीट नंबर 111, क्लास सेकंड के लिए वर्कशीट है। टेक्स्ट बुक का नाम मैरीगोल्ड है और unit number six Mister Nobody जो कि एक पोएम है, पेज नंबर 90 पे दी गई है, उसको हम डिस्कस करेंगे। यहाँ सभी स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे। Good morning children, I hope you are doing great. तो आशा है कि आप सभी स्वस्थ होंगे। Let us read aloud and enjoy the poem Mister Nobody given in your text book Marigold. तो आप सभी क्या करेंगे, आपकी जो टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड है उसमें जो पोएम दी गई है मिस्टर नोबडी, उसको ज़ोर ज़ोर से पढ़ेंगे और उसको एंजॉय करेंगे। The poem is about a person Mister Nobody who does all the mischief at home yet he never gets caught. तो ये पोएम जो है ये किसके बारे में है? ये एक पर्सन है मिस्टर नोबडी, उसके बारे में है जो कि घर में सारी शरारत करता है लेकिन वो कभी भी पकड़ा नहीं जाता है। तो अब उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। Who is Mister Nobody at your home? तो आपके घर पर मिस्टर नोबडी कौन है? तो आपके घर में जो भी शरारत करता है, चाहे वो आप करते हैं या आपके भाई बहन करते हैं, तो आप उनका यहाँ पर नाम लिख सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर मैंने, मैंने लिख दिया I am Mister Nobody at my home, कि मैं अपने घर पर मिस्टर नोबडी हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, have you ever done something funny और मिस्चीवियस लाइक मिस्टर नोबडी? क्या आपने कभी मिस्टर नोबडी की तरह कुछ फनी या कुछ शरारती काम किया है? Share that incident with your teacher और पेरेंट्स। अगर किया है तो आप उसको अपने टीचर्स के और पेरेंट्स के साथ शेयर करेंगे। तो देखिए इसका आंसर आप इस तरीके से लिख सकते हैं। Yes, I have done something mischievous at my home. Once I hid my grandfather's reading glasses and he was not able to read the newspaper. But I realized my mistake and gave back the glasses to grandpa and apologized. तो हाँ, मैंने अपने घर पर जो है शरारती काम किया था। एक बार मैंने क्या किया था, मैंने अपने जो ग्रैंड पापा हैं उनके जो रीडिंग ग्लासेस है, पढ़ने वाले जो ग्लासेस हैं, चश्मा था, उसको मैंने छिपा दिया था, जिसकी वजह से वो न्यूज़पेपर नहीं पढ़ पा रहे थे। लेकिन मुझे अपनी गलती की जो है उसको रियलाइजेशन हुआ, मुझे महसूस हुई अपनी गलती और मैंने उनके ग्लासेस जो है वापस दे दिए उनको और मैंने उनसे माफ़ी भी मांगी थी। तो इस, इसके अलावा अगर आपकी लाइफ में भी कोई ऐसा इंसिडेंट आपने किया है मिस्चीवियस या फ़नी, तो आप उसको भी आंसर में लिख सकते हैं। ठीक है, अब आगे देखते हैं आगे क्या है हमारे पास। No one has seen Mister Nobody, किसी ने भी मिस्टर नोबडी को नहीं देखा है। तो so let us try to draw Mister Nobody. तो हम क्या करते हैं, मिस्टर नोबडी को ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं। Follow the instructions in the sequence mention below to draw. तो ये इंस्ट्रक्शन दी हुई है आपको, ये एक एक स्टेप ऐसे के ऐसे फॉलो करते हुए और मिस्टर नोबडी को ड्रॉ करते हुए जाना है।
तो जैसे देखिए पहला क्या है, ड्रॉ अ राउंड शेप्ड फेस। एक राउंड शेप गोल आकार का फेस जो है वो ड्रॉ करेंगे। Draw some hair on the head, और सिर पर कुछ बाल भी ड्रॉ कर देते हैं इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद है draw the rest of the body, फिर आप जो बाकी की जो बॉडी बच गई है उसको हम ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। इस तरीके से जो है ये बाकी की जो बॉडी बच गई है इसको हमने ड्रॉ कर दिया, ठीक है। ठीक है। Make mister nobody wear your favourite dress, तो इसको आप ड्रेस भी पहना सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए जो भी इनकी फेवरेट ड्रेस है वो आप इसको पहना सकते हैं। इस तरीके से ये बटन्स लगा दिए, ये बेल्ट पहना दी, शूज़ पहना दिए नीचे, ठीक है। फाइनली कलर इट. अच्छा देखो फेस पे हम आईज़ भी बना लेते हैं, इस तरीके से आईज़ भी जो है फेस पर बना लेते हैं। ये नोज़ बना लेते हैं और ये लिप्स बना देते हैं, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे ये ईयर्स हो जाएंगे, ये हो जाएगा। अब इसमें आप ऐसे ड्रॉ करेंगे, ऐसे यही वाले स्टेप्स फॉलो करके, और फिर लास्ट में इसमें कलर करेंगे। और उसके बाद आप इस जो ये आपने ड्रॉ किया है मिस्टर नोबडी, इसको आप अपने टीचर के साथ शेयर करेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं अब टॉक टाइम। ये कुछ बच्चे हैं, ये बातें कर रहे हैं, आपको वो डायलॉग्स जो हैं इनके उनको इमेजिन करना है, क्रिएट करना है, ज़ोर से बोलना है और अपनी नोटबुक में लिखना है। तो मान लीजिए इस लड़की ने ये पौधा लगाया तो ये लिखेंगे I have planted a tree, कि मैंने एक पेड़ लगाया है। तो दूसरी लड़की कहती है I shall water the plant, कि मैं इसमें पानी दूंगी। और ये लड़का कहता है we shall take care of the plant, कि हमें मिलकर इस पौधे की रक्षा और ध्यान रखना है, ठीक है। अभिभावकों के लिए सुझाव रहेगा कि बच्चों से बातचीत कीजिए कि ऐसी शरारत नहीं करनी चाहिए जिससे किसी को भी दुख पहुंचे। कभी भी ऐसे शरारत नहीं करेंगे जिससे किसी को दुख होगा। और इसी के साथ साथ कोरोना से बचने के लिए keep maintaining physical distance of six feet और टू यार्ड्स। तो कोरोना से बचने के लिए सभी को छः फीट या दो गज़ की शारीरिक दूरी बनाकर रखनी है। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।